Pregnancy में लेबर पेन के लक्षण क्या होते हैं ये जानना हर प्रेग्नेंट महिला के लिए फायदेमंद होता है, क्योंकि अगर महिला को ये लक्षण ना पता हो तो उसकी वजह से आपको हॉस्पिटल जाने में देरी हो सकती है और आपकी pregnancy में कॉम्प्लिकेशंस पैदा हो सकती हैं। तो आज की इस video में मैं प्रीति यादव आपको कुछ लेबर पेन के ऐसे लक्षण बताऊंगी जो आपको डिलीवरी डेट के दो हफ्ते पहले दिखाई दे सकते हैं। कुछ ऐसे लक्षण होंगे जो कि 48 घंटे पहले दिखाई देंगे और कुछ ऐसे लक्षण होंगे जो आपको तुरंत ही हॉस्पिटल जाने का संकेत देते हैं। तो हमारे इस video को एंड तक जरूर देखें और अगर video पसंद आती है तो video को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। आइए आज की इस video को शुरू करते हैं और सबसे पहले हम बात करते हैं डिलीवरी डेट से दो हफ्ते पहले दिखने वाले लक्षणों के बारे में। तो इसमें सबसे पहला लक्षण होता है लाइटनिंग होना। देखिए, pregnancy के शुरुआती आठ महीने में आपके बच्चे का सर ऊपर की तरफ और पैर नीचे की तरफ होते हैं और इसी वजह से जैसे जैसे pregnancy आगे बढ़ती है वैसे वैसे आपको सांस फूलना और अपच जैसी समस्याएं होने लग जाती हैं। लेकिन जैसे ही pregnancy का नौवां महीना शुरू होता है या डिलीवरी के दो हफ्ते पहले आपका जो बच्चा है वो अपना सर नीचे कर लेता है, पैर ऊपर की तरफ कर लेता है। इसी वजह से आपको पेट के ऊपरी हिस्से में हल्कापन महसूस होने लगता है, जिसको कि मेडिकल टर्म में लाइटनिंग बोला जाता है। दूसरा लक्षण होता है ब्रेस्टन हिट संकुचन, जिसको कि फॉल्स लेबर पेन भी बोला जाता है। डिलीवरी के लगभग दो हफ्ते पहले से आपको ये फॉल्स लेबर पेन होना स्टार्ट हो जाते हैं। इसका मतलब है कि आपको कॉन्ट्रैक्शन होंगे और थोड़ी देर के बाद आपके कॉन्ट्रैक्शन रुक जाएंगे, इसलिए इनको फॉल्स लेबर पेन बोला जाता है। और जैसे जैसे आपका समय बीतता जाता है इसकी फ्रिक्वेंसी बढ़ती जाती है और आपको भी अपनी तैयारियां शुरू कर देनी चाहिए। तीसरा लक्षण होता है आपके जॉइंट्स ढीले होना स्टार्ट हो जाते हैं। लगभग डिलीवरी से दो हफ्ते पहले आपकी बॉडी के जॉइंट्स धीरे-धीरे ढीले होना शुरू हो जाते हैं ताकि आपके होने वाले बच्चे के लिए जगह बनाई जा सके और इसकी वजह से आपको अपने शरीर में दर्द भी हो सकता है, खास तौर पर आपके कूल्हों में। और अगर आपको भी ऐसा महसूस हो रहा है तो समझ जाइए कि अगले दो हफ्ते के अंदर आपकी डिलीवरी हो जाएगी। चलिए अब बात करते हैं कि डिलीवरी से 48 घंटे पहले आपको कौन-कौन से लक्षण दिखाई देते हैं। इसमें सबसे बड़ा लक्षण जो आपको डिलीवरी के 48 घंटे पहले दिखाई दे सकता है वो होता है आपका स्टमक अपसेट हो जाना, यानी कि आपको डायरिया जैसा फील होना। खास तौर पर अगर आपकी डिलीवरी का समय बहुत पास है, यानी कि जो आपको डेट दी गई थी उसके आप पास पहुंच चुके हैं और आपको डायरिया जैसा फील हो रहा है या फिर आपको लूज मोशन लग गए हैं, पेट में दर्द हो रहा है, तो आप समझ सकते हैं कि आपको 48 घंटे में हाई चांसेस हैं कि आपको लेबर पेन शुरू हो जाए।
अब हम बात करते हैं उन लक्षणों के बारे में जिनके दिखते ही आपको तुरंत के तुरंत हॉस्पिटल चला जाना चाहिए। इसमें सबसे पहला लक्षण होता है म्यूकस प्लग का अलग हो जाना। अगर आपके प्राइवेट पार्ट से गुलाबी रंग का कोई पदार्थ निकल रहा है तो आप समझ जाइए कि आपका म्यूकस प्लग निकलना शुरू हो गया है और आपको तुरंत ही डॉक्टर के पास जाना चाहिए, क्योंकि यही वो म्यूकस प्लग है जो बाहर के इन्फेक्शन को बच्चे तक नहीं पहुंचने देता है। इसके अलावा अगर आपकी पानी की थैली फट गई है या फिर अगर आपको खड़े होने पर यूरिन जैसी फीलिंग आ रही है लेकिन आपने यूरिन नहीं की है, आपके कपड़े खराब हो रहे हैं, तो इसका मतलब ये है कि आपकी पानी की थैली कहीं से फट गई है और आपको तुरंत के तुरंत डॉक्टर के पास चले जाना चाहिए। तीसरा लक्षण होता है लेबर पेन का शुरू हो जाना। अगर आपको कॉन्ट्रैक्शन होना स्टार्ट हो जाए और आप अपनी पोजीशन को बदलें लेकिन फिर भी आपके लेबर पेन रुकने का नाम नहीं ले रहे हैं, तो आप समझ जाइए कि अब आपकी डिलीवरी का टाइम बहुत ही पास आ चुका है और ऐसा होते ही आपको तुरंत के तुरंत डॉक्टर के पास जाना चाहिए। चौथा लक्षण होता है प्राइवेट पार्ट से ब्लीडिंग होना स्टार्ट हो जाना। अगर आपको आपके प्राइवेट पार्ट से ब्लीडिंग जैसा कुछ भी दिखाई दे तो आपको तुरंत हॉस्पिटल जाना चाहिए, क्योंकि ये आपके लिए एक अलार्म सिचुएशन है कि अब आपकी डिलीवरी किसी भी टाइम हो सकती है और जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी आपको हॉस्पिटल पहुंच जाना चाहिए। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको हमारी आज की ये video पसंद आई होगी, तो इस video को लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। चलिए अब मैं आपसे विदा लेती हूँ, मिलूंगी आपसे अगले video में। तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।